आज डॉक्टर रेड्डी को हम लोगों ने ट्रीट किया था एंड काफ़ी अच्छी सेल्स साइड की अपॉर्चुनिटी हमें डॉक्टर रेड्डी के अंदर मिली। एक अच्छा ट्रेड और एक बेहतरीन ट्रेड। एक्सपेक्टेड था कि प्राइस हमारा ये जो डे लो है इसको भी ब्रेक करके एक नया लो फॉर्म करेगा, बट यहाँ से प्राइस हमारा फिर अप साइड की तरफ। एक्चुअली 5250 के नीचे जैसे ही मार्केट गई थी हमें लगा था 0.50% का मूवमेंट और डॉक्टर रेड्डी के अंदर हमें देखने को मिलेगा, बट यहीं से एक सपोर्ट इसने लिया, एक बुलिश फॉर्मेशन फॉर्म की। हम इस पिन बार की बात नहीं कर रहे, टोटल यहाँ पर कॉम्बिनेशंस ऑफ कैंडल्स जो बनते हैं उन प्राइस एक्शंस के अकॉर्डिंग यहाँ पर एक बुलिश फॉर्मेशन फॉर्म की मार्केट ने और सीधे ये यहाँ से अप साइड की तरफ चली गई। अब यहाँ पर दो तरह के एनालिसिस हो गई। एक तो हम बोलें कि देखिए यहाँ पर बुलिश फॉर्मेशन बनी, इस वजह से प्राइस हमारा अप साइड की तरफ चला गया। अरे जब बुलिश फॉर्मेशन बनी तो निकल जाओ, क्यों बैठे हुए उसके अंदर। लेकिन लाइव मार्केट में ये चीज़ें पता नहीं चलती हैं। पता नहीं चलती हैं का मतलब कि ये एक सपोर्ट एरिया है 5250। अभी हमने जैसा बोला ना कि प्राइस जैसे उसके नीचे गया, हमें ऐसा लग रहा था कि 0.50% का मिनिमम मूवमेंट डॉक्टर रेड्डी को डाउन साइड की तरफ दिखाना चाहिए, क्योंकि प्राइस मॉर्निंग से ही हमारा फॉल हो रहा है। एंड यहाँ पर जब आप वॉल्यूम्स देखोगे तो वॉल्यूम्स भी एक के बाद एक ब्रेकआउट्स कर रही थी, एक के बाद एक। देखिए यहाँ पर आपको वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट दिखेंगे, तो मूवमेंट्स भी अच्छे अच्छे आ रहे थे। यहाँ पर जस्ट अपोजिट ये हुआ कि क्लोजिंग मूवमेंट के एक क्लोजिंग टाइम में एक मोमेंटम मिला और प्राइस हमारा अप साइड की तरफ चला गया। तो ये हो गया, हो जाने के बाद में समझ में आता है। अदरवाइज हमारी जो एक्सपेक्टेशन थी लाइव मार्केट में ट्रेड एग्जीक्यूट करते समय कि प्राइस जैसे ही हमारा इस कैंडल के नीचे कोई भी एक नया डे लो लगाएगा ना, वहाँ पर हम एग्जिट कर देंगे या फिर ब्रोकर हमें खुद निकाल देगा। TELEGRAM CHANNEL पर आप लोगों के साथ हमने शेयर भी किया था कि जैसे प्राइस इसके नीचे निकलेगा हम यहाँ पर बुक करेंगे, मतलब कि ब्रोकर निकालेगा बाहर तो ही निकलेंगे, तब तक हम वेट करेंगे। तो फिर प्राइस तो ऊपर की तरफ चला गया, तो करीब चा-, पाँच हज़ार रुपये माइनस हो गए, तो तुरंत माइनस हो गए। तीन कैंडल के अंदर पाँच हज़ार रुपये अपने माइनस हो गए। काफ़ी मेहनत लगती है सब वीडियो वगैरह बनाने में, इसको एडिट करना, आप लोगों तक पहुंचाना। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, बिकॉज आपका एक लाइक या एक कमेंट जो आप करते हो ना, ये बहुत एनर्जी हमको देता है। आप लोग देखते हो video and I I am sure कि कुछ ना कुछ सीखते हो तो ज़रूर होगे, नहीं बहुत ज़्यादा आप सीखते होगे। इतना है कि हम आपको अगर प्रॉफिट करना नहीं सिखा पा रहे तो कम से कम इतना ज़रूर है कि आप लॉस नहीं कर रहे होगे। जो भी चीज़ें हम आपको बता रहे हैं, जो रिस्क और मनी मैनेजमेंट के हमने लास्ट वीडियो डाला है, असल में क्या है कि अगर हम किसी चीज़ की ट्रिक आपको दें, स्टॉक सेलेक्ट करने को बहुत एकदम शॉर्टकट सा मेथड दे दें, कोई स्ट्रेटजी, कुछ भी मतलब ऐसी चीज़ जो कि आपको बहुत अच्छी तरह से इंगेज करे या आपको बहुत अच्छी तरह से आकर्षित करे, तो उस चीज़ को आप बहुत कोशिश करते हो देखने की, आप उसको देखते हो। लेकिन अभी लास्ट वीडियो हमने अपलोड किया था रिस्क मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट, एक बार उस वीडियो का आप झाँक लेना। उस वीडियो में हमने बताया कि लास्ट में स्ट्रेटजी भी अगर आपकी फेल हो जा रही है तो आपको बचाएगा क्या, आपको रिस्क और मनी मैनेजमेंट बचाएगा लास्ट में। उसका विशेष ध्यान रखना पड़ता है, उस चीज़ को देखो, है ना। तो जितनी भी मेहनत हम आप लोगों के लिए कर रहे हैं इसको थोड़ा सा लाइव मार्केट में प्रैक्टिस करो इसकी। लाइव मार्केट में प्रैक्टिस करोगे तो आपको इसका पोटेंशियल पता चलेगा। यूँ ही नहीं बस वीडियो हमने देखा और फिर जाकर के हम ऑप्शंस में ऐसी तैसी कर रहे हैं और ऑप्शंस में बस हम जैसा भी हो रहा है प्रॉफिट है लॉस है, लेकिन लगे पड़े हैं, बस हो जाएगा। वो पता नहीं अजीब सी धुन में ही बस लगे पड़े हैं। लॉजिकली देखोगे तो कम से कम बार बार यही आपसे बोलते हैं कि कम से कम इधर पहले प्रॉफिटेबल हो जाओ, एक अपना सिस्टम बना लो, एक फिक्स क्राइटेरिया अपना तय कर लो कि हमें क्या करना है, कितने रुपए से काम करना है, हमारा स्टॉप लॉस क्या रहेगा, सारी चीज़ें फिक्स कर लो, तब जाओ बड़ी फील्ड में काम करने के लिए। आप यहाँ सक्सेसफुल होने पर आप वहाँ जा रहे हो। सो thanks. Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप लोग Telegram channel ज्वाइन कर सकते हो। काफ़ी सारी चीज़ें जो कि वहाँ पर हम अपडेट करते रहते हैं। जो भी चीज़ें हम आपको बताएंगे ना, एक तरह का आप बोल सकते हो high probability price action setup. इन सेटअप्स को आप किसी भी सेगमेंट में यूज़ करो, कैसे भी यूज़ करो, लेकिन पहले उस सेटअप को मास्टर कर लो। और मास्टर करने के लिए अपनी एक फील्ड आपको चुननी पड़ेगी, कौन सी फील्ड में कौन से सेटअप को हमें प्रीफर करना होगा। या Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप लोग Telegram channel ज्वाइन कर सकते हो। एंड आज की वीडियो में हम लोग एक हाई प्रोबेबिलिटी ट्रेडिंग सेटअप के बारे में डिस्कशन करेंगे। एक प्योर Price Action Setup है जहां पर हम लोग वॉल्यूम और प्राइस के थ्रू कुछ कुछ रीडिंग्स करेंगे कैंडल्स को लेकर के, और ट्रेडिंग में आपकी बहुत हेल्प कर जाएगा, आपके काम को और आसान कर जाएगा। एग्जाम्पल के लिए जैसे आज का डॉक्टर रेड्डी, डॉक्टर रेड्डी को हमने शॉर्ट किया था। सबसे पहले तो इसका रीज़न देखिए क्या है, एंड इसी के साथ साथ हम आपको उन सेटअप्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे, उन सेटअप्स के बारे में बताएंगे। जैसे कि इसकी सारी रीडिंग किसी भी सेगमेंट को अगर हमें ट्रेड करना है तो सारी रीडिंग्स बेसिकली हम लोग जो करेंगे वो डेली टाइम फ्रेम की होंगी। हमारे लिए हमारी जो मास्टर कैंडल बनी वो ये वाली कैंडल थी। जो भी हमने आज के लिए रीडिंग्स अपनी की हैं वो इस वाले कैंडल के लोस को प्रीफर करते हुए ही हमने अपनी रीडिंग्स की आज के सेशन के लिए। आप देखोगे कि आज का हमारा जो एग्जीक्यूशन था अपना मंथ की फर्स्ट कैंडल के लो के आसपास में हमने अपनी एंट्री। अब यहाँ से सिंपल वे में सिर्फ रीडिंग करिए आप, कैसे, जिसको कि हम मास्टर कैंडल बोल रहे हैं। मास्टर कैंडल के पास से आप रीडिंग्स स्टार्ट करो, देखिए आपको क्या मिलता है। जैसे कि 5314.50, आप देखो कि प्राइस इस लाइन के नीचे कैसा क्या रिएक्शन दिखा रही है। प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर रहा है, यहाँ पर भी देखिए ये डाउन साइड की तरफ मूवमेंट आ रहा है और यहाँ पर जो वॉल्यूम्स है ना ये इंक्रीज हो रहे हैं। एक स्ट्रेटजी है जिसका बेसिकली हम काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हैं, वही confirm candle trading strategy. Confirm candle trading strategy में होता क्या है कि हम वॉल्यूम्स को काउंट करते हैं, प्राइस को काउंट करते हैं एंड नेक्स्ट डे फॉर्म होने वाली कैंडल के कलर के अकॉर्डिंग अपना ट्रेंड आइडेंटिफाई करते हैं कि हमें बाइंग करनी है या सेलिंग करनी है। डॉक्टर रेड्डी में कंफर्म कैंडल ट्रेडिंग स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग आज बहुत अच्छा एक ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन हमको हुआ। जैसे कि अपनी ये मास्टर कैंडल के अकॉर्डिंग आप देखो कि यहाँ पर क्या हो रहा है, बार बार यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट दिख रहे हैं आपको। प्राइस नीचे, फिर से देखिए आपकी वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, ये वॉल्यूम्स वॉल्यूम्स डाउन साइड की तरफ, फिर से यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं। तो प्राइस जब हमारा एक जोन में रुक रहा है, देखिए यहाँ पर जैसे एक जोन में रुका और यहाँ पर क्या हो रहा है ना, यहाँ पर देखिए एक जोन में रुका, इस जगह पर देखिए एक जोन में रुका और यहाँ पर जोन में रुका, इस जोन में रुका वगैरह, ये सारी चीज़ें कोशिश करिए समझने की। देखिए एक तो हुआ मोटा मोटा हमने इस पूरे स्ट्रक्चर को रीड कर लिया। अब हम लोग कैंडल से कैंडल को कैसे रीड करते हैं इसको देखो।
वॉल्यूम्स और प्राइस को एक्चुअली मर्ज कैसे करते हैं, कैसे हम लोग देखेंगे, इस चीज़ को थोड़ा सा गौर से देखिएगा। जैसे कि फर्स्ट कैंडल हमारी ये वाली कैंडल, ओके, इसके नीचे देखिए प्राइस ने ब्रेकआउट तो दिखाया यहाँ पर, बट वॉल्यूम्स नहीं है, है ना। कोई बात नहीं, हम इसको मार्क कर लेते हैं। यहाँ पर क्या हुआ, प्राइस तो हमारी रेंज के बाहर निकला नहीं, बट वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। समझ में आ रहा है ना, प्राइस हमारी इस कैंडल के बाहर नहीं निकला बट वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। इस लाइन को आप डिलीट कर दो। बहुत फोकस के साथ ये सारी चीज़ें रीड करने के लिए होती हैं। लाइव मार्केट में आपको काम माइंड के साथ बैठना पड़ेगा। कुछ स्ट्रक्चर्स हैं अपने जिसको कि हम एक दिन पहले ही रेडी कर लेते हैं कि नेक्स्ट डे में करना क्या है, वो भी काफ़ी पावरफुल सेटअप्स होते हैं। अब यहाँ पर देखिए डाउन साइड की तरफ मूवमेंट हुआ, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए और प्राइस हमारे रेंज के अंदर ही है। यहाँ पर क्या हुआ, प्राइस बाहर की तरफ निकलने की कोशिश कर रहा है बट वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। दोनों में डाइवर्जेंस देख रहे हैं, यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए बट प्राइस रेंज के बाहर नहीं निकला है, यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए बट प्राइस हमारी रेंज के बाहर है। ओके, अब क्या हो रहा है, प्राइस को अगर ऊपर की तरफ जाना तो फिर ये चला जाए ना। यहाँ पर देखिए थर्टीन्थ ऑफ अक्टूबर की जो कैंडल है, आप इसका हाई मार्क करो। हाई मार्क करने से क्या समझ में आ रहा है, प्राइस एक्चुअली अपने हाइज को ये बार बार प्रोटेक्ट कर रहा है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए, है ना, लोज लग रहे हैं, लोज, हाइज डाउन साइड की तरफ शिफ्ट होते जा रहे हैं। यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स नीचे और प्राइस हमारा रेंज के अंदर है, प्राइस हमारा अप साइड की तरफ नहीं जा रहा है, एक रेंज के नीचे ही ये ट्रेवल कर। काफ़ी सारी चीज़ें वॉल्यूम्स की ऐसी हैं जिसको कि हम ऐसे पब्लिक प्लेटफॉर्म पर डिस्कस कर ही नहीं सकते, लेकिन फिर भी कोशिश करते हैं आपको क्लियर करने की कि Price Action जो है ना वो समझ में आए, कम से कम प्राइस एक्शंस तो समझ में आए। आप कोरिलेट करिए आपस में इसको, क्या देखने को मिल रहा है। बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं लेकिन आपको कैंडल्स का पूरा मूव समझ में आ जाएगा इससे। फिर से समझें, देखिए एक ये कैंडल, इसके बाद में ये वाली कैंडल। यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट नहीं हुआ बट प्राइस हमारा नीचे की तरफ आ गया। अब यहाँ पर क्या हुआ, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए बट प्राइस ने रेंज नहीं छोड़ी। यहाँ पर क्या, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए बट ओपन क्लोज ऊपर की तरफ है, नीचे से इसको मिल गया अपसाइड की तरफ रिजेक्शन, और प्राइस हमारा रेंज के अंदर ही क्लोज हुआ है, है ना। यहाँ पर भी देखिए रेंज के अंदर क्लोज हुआ, यहाँ पर भी रेंज के अंदर क्लोज हुआ। कल के सेशन में मार्केट ने डाउन साइड की तरफ क्लोजिंग कर दी। कल के सेशन में प्राइस ने हमारी इस वाली कैंडल के डाउन साइड की तरफ क्लोजिंग कर दी। अब कल में देखिए वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए हैं बट प्राइस ने ब्रेकआउट नहीं दिखाया। अब अगर, अगर ये क्लोजिंग गलती से हुई है, बाई मिस्टेक हो गई है, तो आज मार्केट को क्या करना होगा, फिर ये यहाँ से अप साइड की तरफ चली जाए, है ना। अगर इसे डाउन साइड की तरफ नहीं गिरना है तो ये वाली जो कैंडल हमारी बनी है जिसके अंदर कल की पूरी कैंडल फॉर्म हो गई, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए, तो प्राइस को इस वाली रेड कैंडल के नीचे मूवमेंट नहीं दिखाने होंगे। एक तो ये कैंडल बन गई हमारी, इसके नीचे क्लोजिंग नहीं हुई, कल के सेशन में क्लोजिंग हो गई। चलिए ठीक है, हम मानते हैं इतने दिन से क्लोजिंग नहीं हो रही, तो आज अगर हो गई है तो कोई बात नहीं, अगर इसको ऊपर की तरफ जाना तो फिर ये चला जाएगा। प्रीवियस कैंडल के नीचे क्लोजिंग की और इससे पहले फर्स्ट नवंबर की कैंडल के नीचे अगर ये आता है और मूवमेंट करने शुरू कर दिए तो ये एक बेयरिश सिम्टम बन जाएगा डॉक्टर रेड्डी के लिए आज के सेशन में। और इतने दिन से कॉन्टिन्यूसली सेल्स साइड की वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही है, प्राइस अपने हाई को प्रोटेक्ट कर रहा है एंड लोज को लगातार ये ब्रेक कर रहा है। इसके नियरेस्ट टारगेट पता है क्या है? ये वाले। कल के सेशन में लगा करके रखिए, अगर प्राइस आपका नीचे की तरफ गया, अगर डाउन साइड की तरफ गया तो ये आपका five two zero, five two hundred के आसपास मान के चलना डॉक्टर रेड्डी का टारगेट है। तो ये तो अपनी डेली टाइम फ्रेम की मार्किंग हो गई। अब आ जाओ आप लोअर टाइम फ्रेम पर। लोअर टाइम फ्रेम पर क्या हुआ है, हमने हमने जो अपनी एंट्री ली है आज के सेशन में, ये जो आप ब्लैक वाली कैंडल देख रहे हो, दस बजकर दस मिनट की कैंडल है, ये वाली कैंडल, हमने इसके नीचे अपनी एंट्री ली। इसके नीचे अपनी एंट्री क्यों ली? जो लाइन अभी हमने डिलीट की है वापस हम इसको लेकर के आते हैं। आप देखो कि इस लाइन के ऊपर क्या हो रहा है। नौ पंद्रह की एक बड़ी सी कैंडल बन गई और प्राइस हमारा नाइन फिफ्टीन की रेंज के अंदर ही ट्रेड कर रहा है। यहाँ पर देखिए, इसको हटा देते हैं, चलिए नाइन फिफ्टीन की रेंज के अंदर ही ये ट्रेड कर रहा है। यहाँ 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 पर क्या हुआ ना, एक सबसे पहली कैंडल वॉल्यूम के साथ फॉर्म हुई जिसने डाउन साइड की तरफ ब्रेकआउट करने की कोशिश की, बट ये भी रेंज के अंदर चली गई। यहाँ पर अपने फेवर में जो एक चीज़ हुई है, इसने एक इनसाइड बार बना दी। Price action के अंदर वन प्लस थ्री एक टेक्निक होती है जिसके अकॉर्डिंग हम वॉल्यूम और प्राइस इन दोनों को मर्ज करके लोअर और हायर टाइम फ्रेम के प्राइस एक्शंस को समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर वॉल्यूम्स का भी उतना ही रोल है जितना प्राइस का। एक रेंज के अंदर देखिए again and again volumes increase हो रहे हैं, एक दो, प्राइस रेंज को नहीं छोड़ रहा है। अब क्या हुआ, यहाँ पर वॉल्यूम्स के वॉल्यूम्स के साथ में इसने ब्रेकआउट कर दिया। ये वाली जो कैंडल थी, यहाँ पर देखिए प्राइस कितना है, five three one three point zero five. यहाँ पर हमारी अपनी एंट्री लगी थी, लेकिन ऑर्डर एग्जीक्यूशन जो हुआ वो दस पैसे ऊपर हुआ। पाँच हज़ार तीन सौ तेरह रुपये पंद्रह पैसे पर अपना एग्जीक्यूशन हुआ था, जबकि ऑर्डर्स जो हमने लगाए थे वो पाँच हज़ार तीन सौ तेरह रुपये जीरो पाँच पर अपने ऑर्डर्स लगे थे। स्टॉप लॉस हमने ये वाली जो कैंडल यहाँ पर बन रही थी इस जगह पर अपने स्टॉप लॉसेस रख दिए थे। अब अगर ऊपर जाना है मार्केट को तो फिर ऊपर चला जाए, क्योंकि जिस तरह से क्लोजिंग्स हुई हैं और जिस तरह से वॉल्यूम के साथ प्राइस ने डाउन साइड का ब्रेकआउट दिखाया है, प्राइस का ऊपर की तरफ जाना मुश्किल है, मुश्किल है आज के सेशन में। इसके बाद में फिर आप मूवमेंट देख ही सकते हो। हम दो स्टॉक देख रहे थे, एक डॉक्टर रेड्डी और दूसरा था आयशर मोटर्स। तो आयशर मोटर ने भी अच्छा मूवमेंट दिखाया है, चाहते तो आयशर मोटर्स को भी ट्रेड कर सकते थे, लेकिन इसको देख करके वो कॉन्फिडेंस नहीं आया जो कॉन्फिडेंस हमें डॉक्टर रेड्डी के ट्रेड्स में आया था। और निफ्टी फार्मा ऑटो सेक्टर, जब हम इनको दोनों को देख रहे थे तो हमें फार्मा सेक्टर को ट्रेड करना ज़्यादा जिसमें सही लगा। फार्मा सेक्टर का डॉक्टर रेड्डी बहुत प्यारा ट्रेड था, हालांकि बस लास्ट में थोड़ा सा चूक गए। अगर हम पहले ही अपने प्रॉफिट्स को बुक कर लेते तो बच सकते थे, चार पाँच हज़ार रुपये बच जाते तो सात या साढ़े सात हज़ार का जो अपना प्रॉफिट हुआ वो आज के सेशन में करीब बारह हज़ार बारह हज़ार के तो ऊपर ही होता वो, लेकिन कोई बात नहीं, फ्यूचर नहीं देखा होता किसी ने। तो ये अपना आज का अब बढ़ते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट स्टेप। ये कुछ टर्म्स हमने लिखे हैं, अभी धीरे धीरे करके जितना भी हो सकेगा सारे टर्म्स तो नहीं, लेकिन कुछ टर्म्स के बारे में हम आपको क्लियर करेंगे। जैसे कि बुलिश लेग काउंट या बेरिश लेग काउंट, ये होता क्या है? बेरिश लेग और बुलिश लेग काउंट में आप ये समझो, जब प्राइस हमारा बेसिकली लोअर लोज या लोअर हाइज बनाता है, क्योंकि प्राइस ऐसे नहीं चलता, प्राइस हमेशा ऐसे या फिर इस तरह का मूव दिखाता। तो बेसिकली बुलिश लेग या बेरिश लेग, इन्हें समझने के लिए हमें lower lows, lower highs, higher high, higher lows, इन्हें समझना पड़ेगा। प्राइस मानते हैं कि हमारा डाउन लेग या अप लेग में ही ट्रेवल करता है, लेकिन ट्रेड करने के लिए हमें बिल्कुल हमारी जो क्राइटेरियाज हैं ट्रेड करने के लिए, अगर हम हॉरिजॉन्टल लाइंस के थ्रू ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं तो प्राइजेस में हमें ट्रेड एग्जीक्यूशन हॉरिजॉन्टल लाइंस के थ्रू ही करना होगा। या फिर इसके आगे जो आता है वो है ट्रेंड लाइन के अकॉर्डिंग काम करना। बेसिकली ट्रेंड लाइन को हम यूज़ नहीं करते, हमारा कोई बिलीव ट्रेंड लाइन के ऊपर नहीं है, क्योंकि ट्रेंड लाइन क्या है, हम जितनी भी बार ड्रॉ करते हैं अक्सर ट्रेंड लाइन के साथ आप ये देखोगे 80% of the time trend line आप हमेशा गलत ही ड्रॉ करोगे। और जब एक बार मार्केट चल जाती तब समझ में आता है कि हमने डाउन लेग ड्रॉ किया था, प्राइस ने इस तरह का ऐसा ऐसा इस तरह का मूव दिखाया, फिर वो ऐसे चलने लगा। फिर आपको क्या समझ में आएगा कि नहीं, हमसे गड़बड़ी हुई है, ये लाइन जो हमने यहाँ पर पुट की थी वो एक्चुअली ये वाली लाइन। ट्रेंड लाइंस बहुत बार गड़बड़ होती हैं क्योंकि ट्रेंड लाइंस को ट्रेड करने की अपनी टेक्निक्स होती हैं, अपने कंफर्मेशंस होते हैं और अपने ही मेथड्स होते हैं जब हम लोग ट्रेंड लाइन के थ्रू एग्जीक्यूशन करते हैं। ट्रेंड लाइन के थ्रू हम लोग सिर्फ अभी अपने प्राइस एक्शंस के सेटअप को समझ रहे हैं तो सिर्फ उसी के ऊपर फोकस करते हैं। अब ये मेरा डाउन लेग है, प्राइस यहाँ पर करके आ रहा है ना, lower low lower high, lower low lower high, यहाँ पर कॉन्टिन्यूसली अपने लोज को ब्रेक करता चल रहा है। यहाँ पर देखिए लो ब्रेक हो रहे हैं, इस जगह पर देखिए लोज ब्रेक हो रहे हैं, एंड जो हाईज हैं ये यहाँ पर प्रोटेक्टेड हैं, जो हाई है वो ब्रेक नहीं हो पा रहा है, प्राइस अपने प्रीवियस हाई को प्रोटेक्ट करते हुए नीचे की तरफ गिर रहा है। एग्जीक्यूशन करने के लिए यहाँ पर देखिए क्या चीज़ हमने लिखी हुई है। आगे बढ़ते हैं, जैसे हायर हाई काउंटिंग्स किस तरह की होंगी, लोअर लो काउंटिंग्स किस तरह की होंगी, तो यहाँ पर वॉल्यूम्स का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है हायर हाई और लोअर लोज के काउंटिंग्स के लिए, जो लेग्स लगते हैं। इसके बाद में सीरीज़ ऑफ बुलिश बार्स और बेरिश बार्स, शॉर्ट टेक्निक होती है कि कॉन्टिन्यूसली बियरिश बार्स लग रही हैं। अब अगर बियरिश बार हैं तो वो क्या हो सकता है, एक तरह का बियरिश लेग हो सकता है। ये तो बुलिश लेग है, इसके नीचे वाला ये बियरिश लेग हो सकता है। और इसके अपोजिट प्राइस अगर अप साइड की तरफ जा रहा है, यानी कि series of bearish bars, bearish bars की अपनी एक सीरीज़ बन रही है, सीरीज़ फॉर्म हो रही है, तो वो एक बुलिश लेग काउंट होगा। ये तो छोटी सी टेक्निक हो गई, क्योंकि लेग्स काउंटिंग में Price Action, क्योंकि Price Action के अंदर लेग्स काउंटिंग का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होता है। अब यहाँ पर उसी तरह से बुलिश लेग और बियरिश लेग, इनकी पूरी एक सीरीज़ होती है, बुलिश लेग वन और बुलिश लेग टू। इसके बाद में फर्स्ट एंट्री शॉर्ट और सेकंड एंट्री शॉर्ट। अब बढ़ते हैं हम लोग अपने सेटअप के ऊपर। High probability price action setup ये एक्चुअली है क्या? देखिए, प्राइस अगर आपका डाउन लेग में है या अप लेग में है, यहाँ पर हमें करना क्या होता है कि कोई एक जोन ऐसा बनता है, आप इसको रेजिस्टेंस मान सकते हो या फिर ये आपका एक सपोर्ट एरिया हो सकता है। प्राइस भले ही डाउन में मूव कर रहा है, इस तरह से मूव कर रहा है, लेकिन एक जगह पर आकर के जब हम लोग लोअर या फिर हायर टाइम फ्रेम पर भी देखते हैं तो उसके अंदर प्राइस एक्शंस आपको कुछ इस तरह के देखेंगे कि प्राइस आपका एक लेवल से टकराने के बाद में नीचे की तरफ गिर रहा है। अगेन एक मूवमेंट हुआ, फिर से प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ आया, अगेन एक मूवमेंट हुआ और प्राइस आपका डाउन साइड की तरफ आया। जब हमें देखना होता है कि प्राइस के मूवमेंट अप में हो सकते हैं या फिर डाउन में हो सकते हैं, हॉरिजॉन्टल लाइंस के अकॉर्डिंग तो हमें ये समझ में आया कि प्राइस एक ही लेवल से आपका जितनी बार हो सके ज़्यादा से ज़्यादा अगर टकराता हुआ प्राइस आपको दिख रहा है तो उतनी ही प्रोबेबिलिटीज़ हैं कि यहाँ पर प्राइस एक्शंस आपको उतने स्ट्रॉन्ग मिले। ये होगा आपका हाई प्रोबेबिलिटी से। जैसे कि ये आपका एक सपोर्ट एरिया बन रहा है तो प्राइस अप डाउन, ये इस तरह के मूवमेंट जब दिखाएगी मार्केट, ये इसमें पर्टिकुलर कुछ काउंटिंग्स होती हैं, उतनी बार अगर प्राइस हमारा टकराता है तो ये कन्फर्मेशंस होती हैं और कुछ फॉर्मेशंस हैं जो कि वी एस ए के अकॉर्डिंग हम लोग लेते हैं, तो वो सपोर्ट पर सपोर्ट के कन्फर्मेशंस या फिर रेजिस्टेंस पर रेजिस्टेंस के कन्फर्मेशंस देती हैं। अब यही चीज़ आपकी जस्ट आगे की तरफ इंक्रीज होती है, वो है ट्रेंड लाइन के अकॉर्डिंग। प्राइस में हाइज लोज हाइज, जब प्राइस आपका बाहर की तरफ निकला, किसी भी ट्रेंड लाइन से ये बाहर की तरफ निकला, अगेन डाउन साइड की तरफ, फिर से बाहर की तरफ निकला, तो चाहे तो एंट्री नंबर वन आप बोलिए, ये जो शॉर्ट्स होते हैं या entry shorts to second entry, ये वाले पैटर्न्स, यहाँ पर आपको कुछ प्राइस एक्शंस देखने होंगे, कुछ फॉर्मेशंस देखनी होंगी। दो फॉर्मेशन बेसिकली अभी हम आपको बताएंगे। एक चीज़ याद रखना, ये हरकत जो हम लोग देख रहे हैं, ये ट्रेंड लाइन वाली भी, ये हो सकता है आपको डेली टाइम फ्रेम पर दिखाई पड़े ये वाली, और जब लोअर टाइम फ्रेम पर आए तो आपको हॉरिजॉन्टल लाइंस के अकॉर्डिंग अपने प्राइस एक्शंस फाइंड करने पर यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करो। हॉरिजॉन्टल लाइंस के अकॉर्डिंग भी अगर हम लोग काम कर रहे हैं तो प्राइस हो सकता है डेली टाइम फ्रेम पर वो एक हॉरिजॉन्टल जोन में चल रहा हो ऐसे, और जब हम लोग लोअर टाइम फ्रेम पर आए तो प्राइस आपको एक ट्रेंड लाइन के अकॉर्डिंग गिरता हुआ नजर आ रहा हो। दोनों ही सिनेरियोज में, केसेस में हम लोग क्या करते हैं ना, प्राइस हमारी रेंज के बाहर की तरफ निकलता है और वापस से रेंज के अंदर री एंटर करता है, तब एग्जीक्यूशंस के कंफर्मेशंस हम लोग देखते हैं। क्या कंफर्मेशन है हम लोग यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं या नहीं कर सकते। अब यहाँ पर देखिए जैसे सपोर्ट बन रहे हैं, अगेन सपोर्ट, प्राइस एक रेंज के अंदर ट्रेवल कर रहा है, है ना। यहाँ पर देखिए जैसे डॉक्टर रेड्डी में हुआ सपोर्ट्स, प्राइस एक ही जगह पर रुक रहा है आपका बार बार। अब अगेन देखिए प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ ऐसे निकलने की उसने कोशिश की थी, प्राइस हमारा हमारी रेंज के अंदर आएगा और यहाँ पर इसने क्या किया ना, एक बड़ी सी विक बना दी, फिर से प्राइस हमारा सपोर्ट पर। तो ये बनते हैं सपोर्ट। जब आप लोअर टाइम फ्रेम पर आ जाओगे तो आपको सेम सेटअप्स सेम सिनेरियोज मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पर देखिए जो हाइज है ना वो डाउन साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं।
और जो लोज हैं ये ब्रेक हो रहे हैं। तो ये सिम्टम होता है एक प्रॉपर एक काफ़ी अच्छी ट्रेंड लाइन आपको डाउन साइड की तरफ दिखाई पड़ेगी। और जो सेशन इस दिन लगा है इसमें प्राइस क्या करेगा ना, एक आउटर ब्रेकआउट दिखाएगा, बाहर की तरफ ब्रेकआउट दिखाएगा। और जैसे ही प्राइस हमारा रेंज के अंदर आया, जैसे ही प्राइस हमारा रेंज के अंदर आता है ना, यहाँ से फिर हम लोग देखते हैं अपनी हॉरिजॉन्टल लाइंस, जैसे कि इस जगह पर, और यहाँ से होते हैं एग्जीक्यूशंस। इसमें देखिए कुछ कैंडल्स हैं, उन कैंडल्स को देखिए आप। ये प्राइस एक्शंस की कुछ काफ़ी सटीक फॉर्मेशंस हैं, जैसे कि first normal candle, second candle जो बन रही है इसमें आ रहा है रिजेक्शन आपका। एंड जैसे ही प्राइस आपका इस सेकंड वाली कैंडल के नीचे की तरफ ट्रेड करना शुरू करता है, ये होते हैं कि प्राइस कुछ समय तक आपका डाउनफॉल दिखा सकता है। लेकिन ये जो Price Action है ये आपकी रेंज को ब्रेक करने के बाद में मिलना होगा। जैसे कि ये बुलिश लेग काउंट्स हैं, बुलिश लेग में प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ जा रहा है और इसने एक ट्रेंड लाइन बना रखी है डाउन साइड की तरफ। जैसे ही इस डाउन साइड को यहाँ पर प्राइस ब्रेकआउट करेगा ना, हमें ये वाली फॉर्मेशंस अपनी फाइंड करनी होती हैं। या फिर बेरिश लेग हो गई। बेरिश लेग में क्या हुआ, अब मान लीजिए देखिए प्राइस ऐसे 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 करके ना काफ़ी अच्छा मूवमेंट दिखा रहा है डाउन साइड की तरफ। यहाँ से मे बी चांस हो सकता है कि यहाँ पर आपको एक डाउन साइड की ट्रेंड लाइन दिखे। अब प्राइस क्या करेगा, या तो हमें ट्रैप करे, रिटेलर्स को ट्रैप करे और प्राइस आपका अप साइड की तरफ जाए। जैसे ट्रेंड लाइन को इसने अप साइड की तरफ ब्रेक किया, करने दो, ये री एंटर जैसे ही हमारी रेंज के अंदर कर रहा है, बुलिश लेग में जो हुआ था ना कि प्राइस अप साइड की तरफ जा रहा है, इसने डाउन अपनी जो ट्रेंड लाइन है इसको डाउन साइड की तरफ ब्रेक किया। ब्रेक करने के बाद में वापस से री एंटर कर गया अपनी रेंज के अंदर, मतलब अपने रेजिस्टेंस को फिर से ब्रेक करना शुरू कर दिया इसने। जैसा कि यहाँ पर हुआ, प्राइस सपोर्ट डाउन साइड की तरफ ब्रेक कर रहा है, रेजिस्टेंस को प्रोटेक्ट कर रहा है। यहाँ पर क्या हुआ ना, अचानक से इसने रेजिस्टेंस को ब्रेक कर दिया। अब वापस से प्राइस हमारा जैसे हमारी रेंज के अंदर आया, हमें ये फॉर्मेशंस देखनी होंगी लोअर टाइम फ्रेम्स के अंदर, ये कंफर्मेशंस होते हैं। लेकिन वही चीज़ है, सबसे पहला जो एंट्री का सेटअप आप देखोगे या फिर सेकंड एंट्री का सेटअप जो भी आप देखोगे ना, ये आपको ब्रेकआउट्स पर देखने के प्राइस जब ब्रेकआउट आपको दिखाएगा, higher high counting lower low counting combined हो करके ये सारी चीज़ें काम करती हैं। अभी हमने यहाँ पर आपको क्या बताया ना, सिर्फ प्राइस, सिर्फ प्राइस बताया, इसमें वॉल्यूम का अपना एक अलग यूज़ होता है। इसके साथ में एक दूसरा Price Action जो बनता है, एक ये वाली कैंडल, और यहाँ पर हमें क्या ना एक बेबी कैंडल दिखाई पड़ी। अब हम लोग क्या करते हैं, ये तो एक रिजेक्शन कैंडल हो गई थी, मदर कैंडल की ये जो बेबी कैंडल होती है ये बहुत अच्छा सपोर्ट होता है। और जैसे ही ये बेबी कैंडल डाउन साइड की तरफ ब्रेक की जाती है वॉल्यूम्स के साथ, कहाँ पर, ब्रेकआउट के समय में ब्रेकआउट हुआ ना, यहाँ पर देखिए ब्रेकआउट हुआ ना, यहाँ पर देखिए ब्रेकआउट हुआ ना, यहाँ पर देखिए ब्रेकआउट हुआ, इस जगह पर देखिए। ये सारी चीज़ें देखो Price Action में आएंगी। लेकिन फिर से हम बोल रहे हैं, हमने जो लास्ट वीडियो अपलोड किया है ना रिस्क और मनी मैनेजमेंट का, हमारा स्टॉप लॉस एक्चुअली उस दिन गया था, तो काफ़ी अच्छा लाइव मार्केट का सिनेरियो है जो कि वहाँ पर हमने क्लियर किया। आप देखो ये सब टेक्निकल चीज़ें इधर उधर की, ये लेग वो लेग और लो काउंट ये काउंट वो काउंट, ये सब बाद में आएगा।
आखिरी में जो आपके पीएनएल को ग्रीन में रखता है वो होता है रिस्क और मनी मैनेजमेंट। वो वीडियो देखो, उससे आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। ये फॉर्मेशन का यूज़ तो है ही, ये तो आपका प्लस पॉइंट रहेगा। ये हो गया आपका फॉर्मेशन नंबर वन और ये हो गई फॉर्मेशन नंबर टू। इस तरह से हम लोग क्या करते हैं ना, आगे की तरफ इनकी काउंटिंग्स को और इन्हेंस करते जाते हैं और ज़्यादा हमारे जो Price Action है वो स्ट्रांग बनते चले जाएंगे। और आज के ट्रेड में आपको इसका एग्जाम्पल देखने को मिला होगा। कोई भी ट्रेड आप एग्जीक्यूट कर लेना, कोई भी एग्जीक्यूशन करना, उसमें इस तरह के सिनेरियो को मर्ज करने की कोशिश करना। ट्रेड करते समय आपको ये सब सारी चीज़ें हेल्प कर जाएंगी। एक एरिया है जहाँ पर प्राइस आपका बार बार रुक रहा है, इस तरह से हम लोग क्या करते हैं ना, अपोजिट ट्रेड सपोर्ट ले रहा है ना, सपोर्ट ले रहे हैं ना, यहाँ यहाँ ये वाला एरिया, ये सब सपोर्ट का एरिया है। यहाँ से प्राइस हमारा अप साइड की तरफ भाग रहा है। सभी लोगों ने बाई कर रखा है, सबने बाई कर रखा है। जैसे ही ये सपोर्ट टूटेगा यहाँ पर आ जानी है शॉर्ट सेलिंग। और जो भी चीज़ें हमने आज के सेशन में आपको बताई है ना, इन सारे फॉर्म्स को अपने ट्रेड्स में इंक्लूड करने की कोशिश करना। आप ये मान के चलो आपका Price Action एक स्टेप और आगे की तरफ बढ़ जाएगा और बेहतर होगा। किसी इंडिकेटर की ज़रूरत नहीं, कुछ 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 ज़रूरत नहीं है। हम लोग खुद ही एज ए इंडिकेटर काम कर रहे हैं। Price Action को देखो ना, इंडिकेटर्स दुनिया में जितने भी इंडिकेटर्स हैं सारे के सारे लैगिंग हैं। क्यों? इसके पीछे का रीज़न क्या है? इंडिकेटर कहीं अंतरिक्ष से थोड़ी ना कोई सिग्नल लेकर के आता है, वो वॉल्यूम और प्राइस को रीड करेगा और तब आपको बताएगा कि ऐसा हो सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटीज़ हैं। तो प्रोबेबिलिटी तो हम भी लगा लेंगे, ऐसा कुछ फिक्स थोड़ी ना होता है क्या ऐसा ही ओवर सोल्ड हो गया तो वहाँ से मार्केट गिर ही जाएगी, या ओवर बॉट हो गया वहाँ से गिर जाएगी, या ओवर सोल्ड हो गया तो वहाँ से ऊपर की तरफ चली जाएगी। ओवर सोल्ड होगा आप बाई करो, वो और गिरता चला जाएगा नीचे की तरफ, बाद में पता चलेगा ये तो सिग्नल था ही नहीं। जितने भी इंडिकेटर्स हैं सारे वॉल्यूम्स एंड प्राइस की कैलकुलेशंस को अपने अकॉर्डिंग कैलकुलेट करते हैं और सभी अपना अपना सिग्नल प्रोवाइड करते हैं। तो वो तो हमको ही पढ़ना आता है, क्या को हम कंफर्मेशंस लेंगे जाकर के इंडिकेटर्स। थोड़ा सा मेहनत लगेगी, काम करना पड़ेगा, यहाँ पर बना बनाया नहीं मिलेगा, ऐसे काम करो, ठीक है। चलिए thanks, good bye and I hope कि समझ में आया होगा। कुछ अगर क्वेश्चन रहता तो कमेंट बॉक्स में उसको कमेंट कर देना, रिप्लाई हम करेंगे तो कन्फ्यूज़न भी आपका दूर हो जाएगा। एंड अभी इतना समय नहीं बचा है कि जो भी चीज़ें अभी हमने आपको बताई हैं उसका एग्जाम्पल भी दें, क्योंकि आ, मेरे ख्याल से करीब आधे घंटे के ऊपर का ही वीडियो। तो कोशिश करिएगा इसको आप लाइव मार्केट में प्रैक्टिस करो। प्रैक्टिस करने से पहले थोड़ा सा बैक टेस्ट कर लो। बैक टेस्ट में ऐसा कुछ बिलीव है नहीं, क्योंकि क्लास वगैरह में जब भी डिस्कशन होता है ना अपना, या क्लास में जब हम प्रैक्टिस करवाते हैं तो पूरा का पूरा वो फॉरवर्ड टेस्टिंग होती है। बैक टेस्टिंग वेस्टिंग में कुछ अपना कोई भी मान्यता नहीं है, हम नहीं मानते उसको बैक टेस्ट जैसे में। हम मार्केट ऑफ है, नहीं कुछ कर रहे हैं तो कर सकते हैं, बैठे हैं तो, नहीं तो रनिंग मार्केट में करो, जो मार्केट चले ना उसके ऊपर प्रैक्टिस करो। Thanks and we will meet again.